हालो काईज, वेलकम डूटेकी यासर यूटीव चनल और गैस्ट यूएने के एपिसोड नमबर 328 में आप सभी का स्वगत है किस आपके गर्मा गरम कोशन्स का गर्मा गरम रिप्लाइ देने वालो बिलकुल दिल से ओनेस्टी के साथ में सो गाइस चलि वीडियो स्टाट करते हैं सो फ्रेंड्स वीडियो स्टाट कर लेते हैं सो सववला कोशन यापर पुछते हैं ये बलते हैं ब्रो, IQ Neo 7 Pro and IQ Neo 9 Pro के में केमरे में कितना फरक है तो जादा मेजर डिफरेंस तो आपको देखने को नहीं मिलते है नो डाउड IQ Neo 7 Pro का कैमरा अपनी जगे पर काफी सही है लेकिन Neo 9 Pro का आपको बेटर मिलते है बिकोज वहाँ पर आपको Sony IMX 920 वाला सेंसर देखने को मिलते है तो डेफिनेटली में कैमरे में आपको फरक तो देखने को मिलते है नेक्स कोशन ये आपर पुछ रहे है आशिश गुपता ये बलते है OnePlus Note CE 3 से OnePlus Note CE 4 में अपग्रेट करना चीए नहीं देखो अगर आप नया फोन ले रहे हैं मुझसे पुछो कि कौन सा फोन लेना चीए बज़ेट इशू नहीं है तो मैं बलूँगा Note CE 4 के साथ में चले जाना लेकिन अगर अगर अब अल्डेडी Note CE 3 इस्तेमाल करो है ना आप पुछ रोगे अपग्रेट करना चीए तो मैं बलूँगा बिल्कुल भी करना नहीं चीए बिकॉज आप बल सकते हो दो से तीन चीज़ आपको माइनर से अपग्रेट डिखने को मिल रहे है उसके अलावा जादा फरक दिखने को नहीं मिलता है तो मैंने सबसे Note CE 3 को इस्तेमाल करो इसका नेक्स वर्जम Note CE 5 वगरा जब आएगा तब अपग्रेट कर लेना इसमें अपग्रेट करने का कोई सेंस नहीं बनता है नेक्स कोशन है अबर पुछर है यह बलते है बैस मोबाइल अंडर 15,000 और 20,000 अफ्लाइन मार्किट तो 15,000 उर्पे में चाहिए ऑनलाइन लो ओफलाइन लो वैसे भी जो ऑनलाइन वाले फोन है आज की रेड़े में सारे मिल जाते हाँ थोड़ा बहुत आपको फरक देखने को मिलता है प्राइस पॉइंट का तो 15,000 उर्पे की अगर हम बात करें तो दो फोन में आपको रेकमेंट करूँगा या तो आप Moto G54 5G देख लो या Poco X6 Neo 5G स्मार्टफोन की तरफ देख लो और 20,000 उपीस का बजट है मैं या पर आपको दो फोन रेकमेंट करूँगा या तो Vivo T3 5G परचेस कर लो या तो आप Realme Narzo 70 Pro या Realme 12 Plus 5G स्मार्टफोन के साथ में जा सकते हो नेक्स कोशन या पर पुछरे राकेश ये बलते है भाई Poco F6 इंडिया में कितने प्राइस पॉइंट पाएगा और इसके स्पेसिफिकेशन क्या होंगे अभी फिलाल के लिए या पर Officially Confirmation वगरा नहीं आ है लेकिन इंडिया लॉंच के अगर हम बात करें तो बता दो जल्दी लॉंच नहीं होने वाला है इंडिया प्राइस पॉइंट क्या होगा और क्या नॉट फॉर भी 1st April को लॉंच हो सकता है गया प्लीज रिप्लाइ बिग फैन तो नॉट सी इफॉर स्माटफोन का प्राइस पॉइंट बताया जा रहा है जो 8128 से बेसे स्टार्ट होगा और प्राइस पॉइंट विल भी इस सच कोई ओफीशल कंफरमेशन नहीं आया तो डेफिनेटी यह 1st April को मेरे सबसाब को देखने को नहीं मिलेगा यह मेभी आपको नेक्स मन्त में यह जून मन्त में इंडियन मार्केट में देखने को मिल सकता है नेक्स कोशन या पर पूछ रहे है फेक यह बलते है ब्रो म सब्सक्राइब को मिलेगा यह पूछ रहे है यह बहुत ही बढ़िया हो आप कैसे मुझे पताना नीचे कमें लव यू टू फ्रम मुंबई यह बलते है रिसेंटली प्रचेस वन प्लस नॉट्री एट नॉट्टी एट जस्ट वन मन्त यूजड है इलेवन मन्त की वारंटी है आई गट इस फॉर ट्वेटी वन तौज़न फाज़न फाइवंदे उपीस एन फोन इकदम फर्स क्लास चल रहा है आपके सबसे डील कैस एक्सिलेंट डील का हुआ है डेमेंट सेटी 9001 प्लस नॉट्ट तरी 21,500 रुपे में 11 बंट वारंटी के साथ में एक्सिलेंट डील है मैं बहुत बढ़िया डील ग्राप करो नेक्स यहां मरें पुछ रहे है अभीनाव तिवारी यह बलता है रेड्मी नोट 13 प्रो वसेज रियल मी 12 प्रो किस फोन का कैमरा कॉलिटी बैस्ट है और 5-6 साल यूज करने के लिए रियल मी 12 प्रो 12-256 वाला पर्चेस करूँ यह रियल मी 12 प्रो प्लस का 828 वाला विरेंट ठीक रहेगा तो सिर्फ कैमरे की अगर हम बात करें तो डेफिनेटली रियल मी 12 प्रो का बेट बच जाते तो मैं बोलूगा डेफिनेटली प्रो प्लस वाले विरेंट के साथ में चले जाना लेकिन आप ऐसे यूजर हो कि मदब 256GB मास्ट है मतब रिक्वाइड लगता है स्टोरेज थोड़ी जादा लगती है तो प्रो वाला विरेंट भी ले सकते हो दोनों में ज्याद क्यास हो मैं बहुत ही बड़ी आप कैसे मुझे बताना नीचे कमेंट्स में यह बरे मुझे एक और फोन चीए 20-25 रुपे में इनको गिफ्स देना है बिक डिस्पले चीए बिक बैटरी चीए और मेमरी चिपसेट वगर आपको अच्छी चीए तो मैं आपको रेकमेंड सबसे बड़ी सेल है वह तो आपको बीडी सेल वगरा देखने को मिलती है लेकिन थोड़ी डीसेंड वाली सेल है आप एप्रिल के मंत में आप एक्सपेक्ट कर सकते हो देन उसके बाद में पूछ रहे हैं लवीटू फ्रम मंत में कौन से फोन न्यू लांच होने वाले हैं याँ पर जो अफिचिल कनफरमेशन आmos optimization आ चुक है कि यहाँ पर फास एपरिल को आपको देखने को मिलने वालेई एंडियन मार्किट में देखने को मिलने वाले हैं यह ओर और आ डिया हूल्या I hope so, कि मैंने बराबर सो reply कर दिया हूँ, कोई question चूड़ गया है, कोई question रहे गया है, कोई question अभी क्या बेकर आपके mind में है, तो बेज जोकों के नीचे comment section में पूछ सकते, मैं सारे questions का reply करने की कोशिश करूगा, तो इस होप कि मैं सुटस नहीं होगी, एनके सगर आपको यह पसंद आए, तो लाइक करें, शेर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और में टाप से अगले किसी फीडियो में, चब तक के लिए, थैंक यू